तो आज फ्रेंग्शिप दे हैं एंड मेरे तरफ से आप सबको हैपी फ्रेंग्शिप देग्श सब जानते हैं कल रक्षा बंदन है और हम सब अपने चहरे पे एक नाचुरल ग्लो और स्मूध करन चाहते हैं तो उसके लिए आज की वीडियो में मैं आपके लिए के आई हूँ एक नाचुरल फेशल क्रीन अप इसमें मैंने तीन स्टेप्स फॉलो किये हैं पहला फेस वाश दूसरा स्क्रबिंग और तीसरा एक फेस मास्क सारे इंड्रीडियन्स घर पे ही आपको इसली एवेलेबल मिल जाएंगे तो आपको कुछ भी बाहर से लाने की जरुवत नहीं है कि कितना एफेक्टिव है और क्या आपको इसी यूज़ करना चाहिए या नहीं चलिए आगे जाके वीडियो में देखते हैं तो लेट्स स्बसे पहले आप एक लेमन का स्लाइस ले लीजे और उसमें हम आ आखेट्स और वाइटेट्स की प्रॉबलम है उसको भी ठीक करेगा और क्यूंकि हमने इसमें सोडा डाला है तो यह हमारे पोर्स को भी अनक्लॉक करेगा और एक इवन स्किन टोन हमारे चेहरे पे छोड़ देगा फिर उसके बाद अपने चेहरे को एक मिनिट तक ऐसे करने के बाद वाश कर लीजे अब स्क्रब करने के लिए मैं यहां ले रही हूं चावल का आटा आधा चम्मच चावल का आटा ले लीजे और इसमें एक चम्मच शेहट डाल दीजे यह एक इतना अच्छा स्क्रब बन जाता है कि एकदम आपको मार्केट वाले स्क्रब की फीलिं है या वाइट है की प्रॉबलम है वहां पर हम इसे एपलाई कर लेंगे इस क्रब से क्या होगा आपकी चेहरे पर जितने भी लाइन्स और रिंकल्स है वो स्मूध हो जाएंगे अगर आपको ब्लेमिशिस रेडनेस की प्रॉबलम है तो भी वो ठीक हो जाएगी और अगर को प्रशनल स्टेप है आप चाहे तो इसे फॉलो कर सकते हैं नहीं तो नामली फिंगर के हर्प से भी आप इसे स्क्रब कर सकते हैं दो मिट तक करने के बाद देखिए आपका चेहरा इग्दम स्मूध हो जाएगा फिर फेस मास्क बनाने के लिए मैं यहां एल्प्सकूड्ने यूज कर सकते हैं या फिर tap water भी यूज कर सकते हैं एक paste बना के हमें इसे अच्छी तरीके से अपने चेहरे पे लगाना है मुलतानी मिट्टी हमारे skin को smooth करेगी हमारे oil secretion को reduce करेगी और जितने भी dirt and pollution जो अंदर तक हमारे layers में चले गए हैं उनको भी निकालने में हमारी help करेगी तो इसे mask को अपने पूरे चेहरे पे लगाके जब तक हलका हलका सूख न जाए आपको तब तक के लिए अपने चेहरे पे रखना है हलका हलका चेहरे को गीला करके मसाज देते वे इसे क्लीन करें आप देखिए क्लीन करने के बाद मेरे चेहरे पे इतना अच्छा एक शाइन एन गोल्डन ग्लो आ गया है तो अगर आपको ये एफेक्टिव लगे तो आप जरूर ट्राइ करें और मुझे नीचे कमेंट करके जरूर बताईगा कि आपको कैसा लगा तो मैं यहाँ एकदम सिंपल मेकप लूप क्रियेट करने वाली हूँ जो टीनेजर्स या बिगिनर्स कोई भी अपने चेहरे पे यूज कर सकता है सबसे पहले आपको क्या करना है अपने डार्क एरियाज में एक कंसीलर अपलाई करना है अगर आपके बहुत जादा डार्क पैचिस है तो आप पहले एक औरेंज कंसीलर लगाएंगे और उसके बाद एक नॉर्मल कंसीलर अपने चेहरे पे अपलाई कर लीजे फिर उसके बाद आप एक मोटा ब्रश या फिर एक beauty blender को लेके भी इसे blend कर सकते हैं circular motions में आपको apply करके इसे अच्छी तरीके से blend करना है देखिए आप ऐसे drag नहीं करेंगे हलका हलका प्रेस करते वे आपको इसे अपने पूरे face में जहां जहां आपने concealer लगाया था वहाँ वहाँ अच्छी तरीके से mix करना है फिर इसके बाद इस concealer को set करने के लिए मैं यहाँ faces Canada का compact powder यूज़ कर रही हूँ अगर आपने foundation apply किया है तो यह एक must step है कि आप इसे अच्छी तरीके से set कर लीजे अगर आपके पस compact powder नहीं है तो आप talcum powder यूज़ कर सकते हैं या फिर fit me का जो loose powder आता है उसे भी आप यूज़ कर सकते हैं set करने के लिए अपने neck पे apply करना बिलकुल मत भूलिएगा वरना आपका face और neck दोनों अलग-अलग color का दिखेगा फिर हमारा third step है हमें अपने eyebrows को shape देना है उसके लिए मैं एक spoolie के help से इसे जो existing shape है उसी में mold कर रही हूँ फिर उसके बाद आप अपने gaps को fill in कर लीजे और वापस से spoolie के help से इसे मिला लीजे कुछ इस तरीके से अब eye shadow के लिए आप जो भी color का outfit पहन रहे हैं उसी color का eye shadow apply कर लीजे अपने पूरे eyelids में मैंने pink color का outfit पहनना है इसलिए मैं pink color का eye shadow अपने दोनों eyelids में apply कर रही हूँ उसके बाद आप एक काजल ले लीजे और उसे अपने पूरे eyelids में लगा लीजे अगर आपको eyeliner लगाना नहीं भी आता है तो भी आप इसे unevenly भी लगा सकते हैं जैसा आपको आता है वैसा apply कर लीजे और इसके बाद एक smudger के help से हम इसे अच्छी तरीके से smudge करेंगे स्मच करने के बाद ये कुछ इस टैप का लगेगा उसके बाद मैं एक highlighter लेके अपने eyebrows के नीचे apply कर रही हूँ ताकि वो हलका सा sharp दिख सके आप अपने दोनों eyebrows के नीचे इसे apply कर सकते हैं हलका हलका सा अपने inner corner of the eye में भी लगा लीजे फिर मैंने इसे अपने nose पे भी apply किया है आप सारे highlighting points में इसे अच्छी तरीके से apply कर लीजे फिर blush के लिए मैं यहाँ अपना DIY lip and chick tint यूज कर रही हूँ इसको मैंने already अपने channel पे upload किया वा है आप जाके check out कर सकते हैं यह एक बहुत ही natural blush का काम करती है लगाते वक्त यह हलका सा patch ही लग सकता है बट हम इसे अच्छी तरीके से brush के help से यह fingers के help से blend कर लेंगे blend होने के बाद यह कुछ ऐसा लगेगा so guys this is the final look मैंने कुर्टा पहन लिया है and a pair of earrings जो मेरे dress के साथ एक दिए matching है like इसमें भी mint color है इसमें भी mint color है तो मैंने आपके साथ एक makeup routine भी share कर दिया है और एक face cleanup भी अगर आप भी कर रक्षा बंदन celebrate कर रहे हैं तो यह face cleanup जरूर ठ्राइ कर येगा and अगर आप पर यह effective हो तो मुझे comment करना मत भूलेगा so that's it for today आप देख सकते हैं आप भी इसमेकप लोग create कर सकते हैं यह बहुत simple and easy है मैंने कोई liner mascara यूज नहीं किया है अगर आप चाहे तो आप use कर सकते हैं यह बिल्कुल आप पर depend करता है तो अगर वीडियो पसंदा ही हो तो इसे like, share and subscribe करना बिल्कुल मत भूलेगा बाबाई, thank you for watching